नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। सो दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें सामने आ रही हैं। सबसे पहली खबर तो ये है कि अमेरिका के द्वारा एक बार फिर से इंडिया की कुछ कंपनीज एंड इंडिया के कुछ नेशनल्स के ऊपर अब सैंक्शंस को लगा दिया गया है। एंड दूसरी तरफ अमेरिका के जो एम्बेसडर हैं eric garcetti, जो अमेरिका के एम्बेसडर भारत में हैं, उन्होंने इंडिया की स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को चैलेंज किया है। उन्होंने ये कहा है कि इंडिया के पास स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इन्होंने अपना पूरा का पूरा एक स्पीच है जिसमें कि इन्होंने कहा है कि जब कॉन्फ्लिक्ट का टाइम चल रहा हो, there should be no such thing as strategic autonomy. And दोस्तों, इस पूरी की पूरी चीज़ का फाइनली अब भारत के द्वारा भी यहाँ पे जवाब दे दिया गया है। यहाँ पर आप लोग देखिए, इंडिया की जो एम ई ए है उसके जो हमारे ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है, जो उसके हमारे ऑफिशियल प्रवक्ता हैं, उन्होंने यहाँ पे यूएस एनवॉय के द्वारा जो दिए गए रिमार्क्स हैं उसका अब ऑफिशियल जवाब यहाँ पे दे दिया है। उन्होंने कहा है कि देखिए, it is very very simple, India पहले भी और आज भी अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी यानी कि रणनीतिक स्वायत्तता को पहले भी बहुत वैल्यू करता था और हम लोग इसकी आज भी बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं। India has reaffirmed their commitment to strategic autonomy amid the US diplomatic remarks. बात करेंगे दोस्तों इस पूरी की पूरी डेवलपमेंट के बारे में, सैंक्शंस जो लगाए गए हैं उसके बारे में चर्चा करी जाएगी, क्यों लगाए गए हैं सैंक्शंस उसको समझा जाएगा, एंड ऑल्सो जो इंडिया का यहाँ पे जवाब दिया गया है एग्जैक्टली वो क्या जवाब है उसको भी हम लोग यहाँ पे समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स अब नई दिल्ली के करोलबाग, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के Prayagraj में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जनरल स्टडीज़ के courses along with that CSAT, essay writing classes, current affairs coverage and even आपके लिए Test Series जैसी सेवाएं भी यहाँ पे अवेलेबल करवा रहे हैं। कोई भी आपको डाउट है आप सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर आप लोग फ़ोन भी कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आपको UPSC से जुड़ा फ्री स्टडी मटेरियल लेना है तो आप लोग Unacademy की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। ऑल राइट, आज से कुछ दिन पहले जिस दिन पीएम मोदी ने अनाउंस किया था कि वो russia के दौरे पर जाने वाले हैं, उसी दिन दोस्तों यूएसए के एम्बेसडर eric garcetti ने एक यहाँ पे स्पीच में कहा कि जो भी इंडिया की कंपनियां जो कि रशियन सैंक्शंस को फ्लाउट करेंगी, उनको वायलेट करेंगी, उन इंडिया की कंपनियों को यहाँ पे परिणाम भुगतने होंगे। इन्होंने स्पेसिफिकली कुछ यहाँ पे, अ, सैंक्शंस वर्ड इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन इन्होंने कहा कि अगर हमें कोई ऐसी कंपनियां मिलती हैं तो उनको यहाँ पे परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। इस पूरे मुद्दे को लेकर हमने वीडियो भी बनाई थी, अगर आपने नहीं देखा है तो इसको जाकर देख सकते हैं। और आज दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि यूएसए के द्वारा ऑफिशियली India की तीन कंपनियां हैं जिनके नाम यहाँ पे मेंशन्ड हैं और दो नेशनल्स हैं, इन पांचों के ऊपर अब सैंक्शंस को लगा दिया गया है। यूएसए ने under section 11 of executive order 14024 इसके तहत इन दोनों नेशनल्स के ऊपर और इन तीनों कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस को लगा दिया गया है। यहाँ पर आप लोग देखिए, जो पहले दो नेशनल्स की बात कर रहे हैं, सूर्य विशेष दत्ता एंड शारदा सुब्रमण्यम, ये जो दोनों नेशनल्स हैं, दत्ता का एड्रेस जो देखने को मिलता है वो नई दिल्ली के पूर्वी मार्ग पे देखने को मिलता है एंड दूसरा इंसान शारदा सुब्रमण्यम, इनके पास दो ऑफिसेज हैं as per the US treasury department, एक नई दिल्ली के जनकपुरी में और दूसरा गुड़गांव का सुशांत लोक के नाम से एरिया है, वहां पर इनके ऑफिसेज देखने को मिलते हैं। द रीज़न कि इन दोनों इंडिविजुअल्स के ऊपर सैंक्शंस को लगाया गया है because according to America इन दोनों ही इंडिविजुअल्स का एक स्विट्जरलैंड इटालियन बिजनेसमैन जिसका नाम है वॉल्टर मोरेटी, इनके साथ इसके लिंक्स यहाँ पर एस्टैब्लिश करे गए हैं। यानी कि दत्ता एंड शारदा इन दोनों के ही लिंक्स इस एक आदमी वॉल्टर मोरेटी के साथ एस्टैब्लिश करे गए हैं। एंड वॉल्टर मोरेटी इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है because पिछले साल फरवरी 2023 में अमेरिका ने जब बहुत ही कड़े सैंक्शंस लगाने शुरू किए थे russia यूक्रेन वॉर के चलते, तो उस समय अमेरिका ने 22 इंडिविजुअल्स एंड 83 कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस को लगाया था और उन इंडिविजुअल्स में एक जो इंडिविजुअल था उसका नाम था मोरेटी। आप लोग यहाँ पे बल्कि जाके देख भी सकते हैं, ये यूएसए का office of foreign asset control है। इस पूरे के पूरे सैंक्शन लिस्ट सर्च में अगर आप केवल नाम डालेंगे वॉल्टर मोरेटी का तो वहाँ पर आपको पूरा इसका ब्यौरा मिल जाएगा कि कब से सैंक्शंस लगाए गए हैं, क्या वजह है सैंक्शंस लगाने की, वगैरह वगैरह। एंड यहाँ पर बिकॉज वॉल्टर मोरेटी के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए थे, उसके साथ लिंक एस्टैब्लिश किया गया है, तो बेसिकली इनके ऊपर भी यहाँ पे सैंक्शंस को लगा दिया गया है। वॉल्टर मोरेटी पे सैंक्शंस क्यों लगाए गए थे, ये बताया गया था कि वॉल्टर मोरेटी खुद अपना नेटवर्क इस्तेमाल करते हुए बहुत सारी वेस्टर्न टेक्नोलॉजीज है, वेस्टर्न इक्विपमेंट है, जो कि वो russia की इंटेलिजेंस सर्विसेज और रशियन मिलिट्री को प्रोवाइड करवाने में हेल्प करवा रहा है। और इन्होंने इसमें बोला कि इसमें हाइड्रोलिक प्रेसेस, आर्मामेंट पैकेजेस वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें जो वेस्टर्न टेक्नोलॉजी है ये russia के पास पहुंचाने का जो काम है ये वॉल्टर मोरेटी कर रहा है। इतना ही नहीं, ये भी कहा गया था कि russia की न्यूक्लियर वेपन लेबोरेटरीज के लिए भी इक्विपमेंट प्रोक्योर करने का काम वॉल्टर मोरेटी के द्वारा किया गया है। इसने बहुत सारी कंपनीज दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में बना रखी हैं जिसके माध्यम से ये इस टेक्नोलॉजी को बेसिकली russia तक भेजने का हेल्प करता है। इसने बल्कि यूएई में भी कुछ कंपनीज को बनाया है। इवन इटली के जस्ट नीचे आपको मालूम होगा छोटा सा एक आइलैंड आता है माल्टा, वहाँ पर कुछ कंपनियों को बनाया है। और इसी इंसान ने India में भी कंपनीज को बनाया है जिसके थ्रू ये russia तक अपनी इस इक्विपमेंट को पहुँचाने का प्रयास कर रहा है। तो इसी के चलते India के इन नेशनल्स और इन कंपनीज के ऊपर यहाँ पे सैंक्शंस को लगाया गया है। ये तो थी पहली खबर, लेकिन दूसरी चीज़ यहाँ पर यह भी है कि अमेरिका India और russia की दोस्ती और रीसेंट पीएम मोदी का जो russia दौरा है उस चीज़ को लेकर अभी भी बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड है, अभी भी बहुत ज़्यादा शॉक में है। वहाँ के अगर आप न्यूज़पेपर्स देखेंगे डेली बेसिस पे बहुत सारे एनालिसिस आर्टिकल्स आते रहते हैं जो कि उनको समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार India ये कैसे कर पा रहा है कि वो russia के साथ इतनी अच्छी दोस्ती कैसे मेंटेन कर पा रहा है। और इसी के चलते जो us के एम्बेसडर हैं उन्होंने यहाँ पर एक और स्टेटमेंट दे दिया है। उन्होंने यहाँ पर कहा है कि India के पास स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी होनी ही नहीं चाहिए। उन्होंने स्टार्टिंग कैसे करी, देखिए डिप्लोमेटिकली कैसे उन्होंने स्टार्ट करा। उन्होंने कहा कि मैं इस चीज़ का सम्मान करता हूं कि India को अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी पसंद है, लेकिन उन्होंने कहा कि जब कॉन्फ्लिक्ट का समय आता है तो ऐसी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जैसी कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। आपको यह भी बता दूँ कि इसी एनवॉय के द्वारा आज से कुछ दिन पहले इन्होंने एक तरीके से India को इनडायरेक्टली धमकाया था। इन्होंने पहले ये कहा था कि India को अमेरिका के साथ अपनी रिलेशनशिप को फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। इन्होंने ये भी कहा था कि India से कोई भी युद्ध बहुत दूर नहीं है। ये भी एक तरीके से इन्होंने यहाँ पे India को डराने की कोशिश करी थी और आज ये बोलते हैं कि India के पास स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी नहीं होनी चाहिए। इस चीज़ का जवाब India ने फाइनली इस बार दे दिया है। हमारे जो प्रवक्ता हैं एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन मिस्टर रणदीप जायसवाल, इन्होंने यहाँ पर क्या कहा है, इन्होंने कहा कि India values its strategic autonomy और साथ में कहा कि us के जो एम्बेसडर हैं वो अपना ओपिनियन, अपनी विचारधारा रख सकते हैं, लेकिन हमारे खुद के ओपिनियंस हैं और हमारे ओपिनियंस अमेरिका के ओपिनियन से अलग हैं, उनके ओपिनियन से डिफरेंट है। बल्कि उन्होंने साथ में ये भी कहा कि हम लोग इस मुद्दे को यहाँ पे क्लोज करते हैं कहते हुए कि we are only agreeing to disagree, मतलब कि हमारी आपस में जो ओपिनियन है, विचारधारा है, वो मिलते नहीं हैं और इसी बात को हमने बस मानना होगा और यूएसए को जो भी यहाँ पे कहना है, जो भी उनकी विचारधारा है, वो भी यहाँ पर रख सकते हैं। I think India के द्वारा फाइनली इस मुद्दे को यहाँ पे क्लोज किया गया है और बहुत ही शानदार डिप्लोमेटिक जवाब भी यहाँ पे दिया गया है। लेकिन दो बातें हैं जो कि मैं यहाँ पे एक एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से करना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यूएसए एक ऐसी कंट्री है जिसको जब भी मौका मिलता है, specially with respect to developing countries, वो सैंक्शंस की धमकी देता है, छोटे मोटे सैंक्शंस लगाना शुरू भी कर देता है सो that उसको वो मिल सके जो बेसिकली अमेरिका चाहता है। और अमेरिका ने India के साथ जो किया है वो राइट now यही किया है। इसके पहले भी अमेरिका कई सारी कंट्रीज़ के साथ ऐसे छोटे मोटे सैंक्शंस लगाकर, धमकी देकर अपना जो रास्ता है वो यहाँ पे बनाता रहा।
एंड दूसरी बात अगर बात करें तो अमेरिका जो है, अगर वो ये इस चीज़ को चाहता है कि इंडिया हमेशा russia के फेवर में क्यों है, इंडिया हमेशा russia को सपोर्ट क्यों करता है, या india russia की दोस्ती इतनी खास क्यों है, तो अमेरिका से क्यों पूछने जाए कि आप आखिरकार पाकिस्तान को इतना सपोर्ट क्यों करते हैं, जबकि ये बिल्कुल क्लियर है कि पाकिस्तान कितनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है इंडिया में अशांति को लेकर, जम्मू कश्मीर प्रॉब्लम्स को लेकर, लेकिन उसके बावजूद भी यूएसए के द्वारा पाकिस्तान को बिल्कुल खुले आम सपोर्ट किया जाता है। तो अगर यूएसए ऐसा कर सकता है तो इट ऑब्वियसली मीन्स कि इंडिया भी अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी रखते हुए जिसको चाहे, जिसके साथ चाहे अपने संबंधों को यहाँ पर रख सकता है। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं इसके बारे में डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and.